चकना चूर कर किया जा रहा है रोज किया जा रहा है और राज़वर समाज अपनी घर में बैच कर तमासा दीए सेलाग मसूत के संबाब को आज सही बताया जा रहा है आज भारती जनता पार्टी का जो हमारा आजमगड जन्पत का कार्याल है उसपर राजभर समाज के जो प्रबुध लोग हैं और जनप्रतनिधी हैं खास तोर पर हमारे जो समाज के डाक्टर हैं मास्टर हैं जो वकील सहब लोग हैं जो हमारे सम्मानित प्रधान हैं जो पूर्व प्रधान हैं जो छेत्र पंचायत के सदसे हैं पूर्व छेत्र पंचायत के सदसे हैं जिला पंचायत के सदसे हैं पूर्व जिला पंचायत के सदसे हैं ऐसे तमाम जो जनप्रतनिधी हैं जो समाज के लिए काम करते हैं समाज की चिंता करते हैं ऐसे लोगों की एक महत्पूरुन वैठक यहाँ पर संपन्न हो रही है इस आउसर पर मेरे साथ राज सभा के सम्मानित सांसत शकलदीप राजभर जी भी उपस्थी थे साथ ही भारती जन्ता पार्टी का जो यूवा संठन है हमारा उसके प्रदेश के उपाध्यक्ष राजेश राजभर जी भी उपस्थी थे और आजमगड में जो लोग भी पार्टी का काम करते हैं विभिन दायुतों पर रहकर आज अपने जिम्मेदारी का निर्वाह कर रहे हैं ऐसे भी तमाम साथियों के उपस्थिती इस बैठक में हो रही है और ये बैठक तेरह तारिख को जो हमारे देश के यसस्वी ग्रिह मंत्री हमारे नेता परमस्रद्धे अमिद भाई साह जी का जो वागमन हो रहा है उस संदर्भ में ये बैठक बुलाई देगे जिस तरह से ग्रिह मंत्री जी ने राश्ट बीर महाराजा सुहल देव का जिस तरह से उन्होंने मान बढ़ाया है सम्मान बढ़ाया है जिस तरह से उनके नित्रत्व में बहराईश से लेकर गाजी पूर तक बनारस से लेकर बस्ती तक पुर्वान्चल के इलाके में राजभर समाज के तमाम हमारे साथियों को सम्मान मिल रहा है ऐसे हमारे देश के यससवी ग्रिह मंत्री जिनोंने देश के महापुर्सों का हमेशा मान बढ़ाने का काम किया है उनका आगमन हो राय पुर्वान्चल की धर्ति पर